नमस्ते दोस्तों, मैं हूं श्रीकांत। आज के इस वीडियो में मैं आपको DJI Mavic Mini 2 drone को Unboxing करके दिखाने वाला हूं। अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और roaring film school YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। Let's begin. दोस्तों ये fly more combo pack है, इसमें एक्स्ट्रा बैटरीज, एक्स्ट्रा केबल्स और एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स मिलते हैं। अब हम इसे Unboxing करेंगे। दोस्तों बॉक्स इस तरह से दिखता है, देखिए बॉक्स इस तरह से है। इसे Unboxing करेंगे कि इस तरह से बॉक्स है। दोस्तों इसके अंदर शोल्डर बैग है, इसके अंदर ड्रोन और एक्सेसरीज है। इसे भी Unboxing करेंगे। बहुत अच्छा क्वालिटी का बैग है। शोल्डर बैग के अंदर इस तरह से इसके अंदर आइटम्स है। ये है ड्रोन और ये है एक्सेसरीज का बॉक्स, रिमोट कंट्रोलर और यूज़र मैनुअल गाइड और इसमें एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स है। इनको एक एक करके बाहर निकालेंगे। ये है दोस्तों आरसी रिमोट कंट्रोलर है, एक एक करके इनको साइड रखेंगे। और ये है एक्सेसरीज बॉक्स और ये है मैनुअल्स, यूज़र गाइड है। ये है फाइनली आपका ड्रोन, इस तरह से है, बहुत अच्छा है ड्रोन एयरक्राफ्ट। यहाँ देखिए दोस्तों ऊपर चेन के अंदर यहाँ एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स और जॉयस्टिक्स है। Three pairs of extra propellers मिलते हैं और एक स्क्रू ड्राइवर मिलता है प्रोपेलर्स को टाइट करने के लिए। Three pairs of extra propellers है, स्क्रू ड्राइवर और यहाँ एक्स्ट्रा जॉयस्टिक्स है। ओके दोस्तों, fly more combo pack में इतना ही आइटम्स है। शोल्डर बैग है, ड्रोन, एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स, आरसी और यूज़र मैनुअल और एक्सेसरीज बॉक्स। इस बॉक्स के अंदर क्या क्या है देखेंगे। यह है दोस्तों टू वे चार्जिंग हब, इसमें दो बैटरीज है और एक बैटरीज ड्रोन के अंदर है। इस टू वे चार्जिंग हब में बहुत अच्छे से चार्जिंग होता है। जिस बैटरी के अंदर ज़्यादा पावर रहता है ना, पहले वही चार्ज होता है, उसके बाद बाकी बैटरी चार्ज होते हैं। और यहाँ से प्लग करके चार्जिंग करना है, यहाँ केबल्स को दिया गया है। आप इसे पावर बैंक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ यूएसबी केबल दिया गया है। और ये है यूज़र गाइड, इसमें सारे डिटेल्स दिए हैं। क्विक स्टार्ट गाइड है और डिस्क्लेमर एंड सेफ्टी गाइडलाइंस है। इसे जिस तरह से चार्जिंग करना है, क्या-क्या किस तरह से कनेक्ट करना है, सब कुछ यहाँ दिया गया है। आप इसे पढ़िए, मैं इसे बाद में पढ़ूंगा। अब हम रिमोट कंट्रोलर के पॉलीथीन को निकालेंगे। ये रहा remote controller. Remote controller battery होने के बाद इसके अंदर दोस्तों अडाप्टर है, लेकिन इंडिया में ज़्यादातर घर में इसे इस तरह के नहीं होते हैं। आप आपके मोबाइल अडाप्टर से भी चार्ज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार्जिंग करने के लिए यूएसबी टाइप सी का यूएसबी केबल है और आरसी को कनेक्ट करने के लिए यहाँ केबल्स को दिया गया है। यहाँ देखिए केबल्स है और इसे भी साइड रखेंगे।
दोस्तों आरसी के ऊपर जॉयस्टिक्स को कनेक्ट करने के लिए यहाँ देखिए पीछे जॉयस्टिक्स है, इसे इस तरह से बाहर निकालना है और इसके ऊपर इस तरह से टाइट करना है। सिंपल, इस साइड भी एक है, हो गया। इस तरह से ऑपरेट करना है। दोस्तों यहाँ पावर ऑन बटन को दिया गया है, आप इसे एक बार प्रेस करके और एक बार लॉन्ग प्रेस किया तो ये ऑन हो जाता है। यहाँ इसके अंदर कितनी बैटरी बची है यहाँ दिखता है, देखिए। आप फर्स्ट टाइम unboxing करने के बाद ड्रोन के बैटरीज को और आरसी को फुल चार्ज कीजिए, उसके बाद ही फ्लाई कीजिए। एक बार क्लिक करके लॉन्ग प्रेस किया तो ये ऑफ हो जाता है। ये हो गया रिमोट कंट्रोलर। यहाँ कैमरा गिम्बल को ऑपरेट करने के लिए और आगे पीछे और कंपोजिशन करने के लिए यहाँ जॉयस्टिक्स है और रिटर्न टू होम बटन है। यहाँ तीन मोड्स है, इनके बारे में मैं अगले लेसन में बताऊंगा, अगले वीडियो में बताऊंगा। और इसे भी साइड रखेंगे। और ये है मेन ड्रोन, इसके अंदर थ्री एक्सिस गिम्बल कैमरा है। ये शील्ड है दोस्तों, फ्लाई करने से पहले इस शील्ड को और होल्डर को रिमूव करके ही फ्लाई करना है। इस शील्ड को रिमूव करेंगे, के सिंपल है दोस्तों, इस तरह किया तो शील्ड रिमूव हो जाता है। अब हम इसका शील्ड को रिमूव करेंगे, सिंपल। और यहाँ देखिए दोस्तों थ्री एक्सिस कैमरा है। दोस्तों ये बहुत कॉम्पैक्ट ड्रोन है, फोल्डेबल ड्रोन है। इसे अनफोल्ड करना भी सिंपल है। इसके ऊपर नंबरिंग को दिया गया है, यहाँ देखिए पहले फर्स्ट को फॉरवर्ड करना है इस तरह से, ओके। उसके बाद ये सेकंड है ना, इसे डाउनवर्ड करना है, नीचे करना है, सिंपल। सेम उसी तरह इस साइड का भी करना है, फॉरवर्ड और इसे डाउनवर्ड। हो गए ना अनफोल्ड। देखिए दोस्तों बहुत कॉम्पैक्ट है, मस्त है। यहाँ देखिए mini 2 भी लिखा है, अल्ट्रा लाइट 249 ग्राम को भी लिखा है। दोस्तों इसके अंदर Memory Card नहीं आता है, इंटरनल रिकॉर्डिंग इसके अंदर नहीं है, आप एक्स्ट्रा Memory Card को लेना चाहिए। मैं सैंडिस्क एक्सट्रीम का वन ट्वेंटी एट जी बी का Memory Card को लिया हूँ। यहाँ बटन को दिया गया है, आप इसके ऊपर क्लिक करके ड्रोन के अंदर कितना बैटरी बचा है देख सकते हैं। नीचे सेंसर्स है, साइड में ऊपर सेंसर्स नहीं है, नीचे सेंसर्स है और थ्री एक्सिस गिम्बल है, गिम्बल कैमरा है। और सिंपल है दोस्तों, इतना ही है। अब मैं आपको इसका बैटरी को जिस तरह से निकालना है बताता हूँ। कवर निकालना है, इस तरह से ऊपर करना है दोस्तों। बैटरी रिमूव करने के लिए इस तरह से ओपन किया तो बैटरी आता है। और यहाँ Memory Card को डालने के लिए स्लॉट दिया गया है, इसके अंदर Memory Card को डालना है। प्रेस करके ऊपर नीचे प्रेस करके और बाहर साइड इस तरह से किया तो बैटरी बाहर आ जाता है। ओके, इसे बंद करेंगे। पहले आप बैटरी को चार्ज कीजिए, उसके बाद फ्लाई कीजिए।
यहाँ चार्जिंग के लिए स्लॉट को दिया गया है, आप यहाँ से चार्ज करना है। ओके दोस्तों, ये हो गया Unboxing. अब मैं आपको इस ड्रोन का फीचर्स के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये ड्रोन है ना अल्ट्रा लाइट वेट है। ये सिर्फ 249 ग्राम्स का ड्रोन है, इसलिए इसे मिनी कैटेगरीज में कंसीडर किया जाता है। ये फोल्डेबल ड्रोन है और ट्रैवल फ्रेंडली भी है। इसका मैक्सिमम फ्लाइट टाइम 31 मिनट्स तक है और इसका वीडियो ट्रांसमिशन रेंज 10 किलोमीटर तक है। और इसमें लेवल 5 विंड रेजिस्टेंस है और इसमें 3 एक्सिस गिम्बल कैमरा है और अल्टीमेटली इसका वीडियो क्वालिटी 4K तक है दोस्तों। 4K 30 FPS तक आप इसमें वीडियोस को शूट कर सकते हैं। ये हो गया मेन फीचर्स के बारे में। अब मैं आपको इस ड्रोन को कहां से परचेस करना चाहिए इसे बताऊंगा। आप इस ड्रोन को ऑफलाइन से भी परचेस कर सकते हैं या तो ऑनलाइन से भी परचेस कर सकते हैं। मैं आपको बिल के साथ परचेस करने के लिए रिकमेंड करूंगा। आप इस ड्रोन को लीगली फ्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास बिल होना बहुत ज़रूरी है। बिल के साथ परचेस किया तो आप इसे लीगली फ्लाई कर सकते हैं, आपको आगे कोई दिक्कत नहीं आएगी और रजिस्ट्रेशन करने के लिए बिल की ज़रूरत भी पड़ सकती है। इसलिए मैं आपको बिल के साथ परचेस करने के लिए रिकमेंड करूंगा। मैं इस ड्रोन को अमेजन से परचेस किया हूं। यदि आपको अमेजन में प्राइस ज़्यादा लग रहा है तो आप दुबई को जाके इस ड्रोन को ला सकते हैं। ओके दोस्तों, बस मैं इतना ही कहना चाहता हूं, आप इस ड्रोन को बिल के साथ परचेस कीजिए। इस ड्रोन के साथ कौन सा मेमोरी कार्ड यूज़ करना है, कौन सा एनडी फिल्टर्स को, सीपीएल फिल्टर्स को यूज़ करना है, सारे लिंक्स को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं, आप चेक कीजिए। आप हमारे कैमरा और गियर्स रिकमेंडेशंस को जानना चाहते हैं तो kit dot roaring film school dot com को विजिट कीजिए। ओके दोस्तों, ये हो गया Unboxing. मैं इस ड्रोन को अच्छी तरह से टेस्ट करूंगा और अगले वीडियो में DJI Mavic Mini 2 drone का कंप्लीट रिव्यू करूंगा। दोस्तों यदि आप वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारे online professional video editing course को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक कीजिए। या तो W W dot roaring film school dot com को विजिट करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और भी हमारे Roaring Film School की तरफ से बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं, आप उन कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही है। इस ड्रोन को मैं टेस्ट करूंगा, वीडियो सैंपल्स को और फोटो सैंपल्स को और कंप्लीट रिव्यू को मैं अगले वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए और roaring film school YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में जल्द मिलेंगे। धन्यवाद। जय हिंद।